नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस चैनल knowledge is currency पर। तो आज के इस वीडियो में हम फिर से रसखान के सवैये के आगे के जो दो पार्ट है उसके बारे में पढ़ेंगे। रसखान जी के बारे में हम जानकारी ले चुके हैं कि रसखान जी एक मुस्लिम कवि थे और वो कृष्ण भक्ति में लीन थे। तो आइए उनके आगे के दो जो सवैये बाकी है उसके विषय में पढ़ लेते हैं। अब ये जो सवैये हैं इसमें दो सखियों के बीच की बातचीत लिखी गई है कि कैसे दो सखियां एक दूसरे से बात कर रही हैं कृष्ण के बारे में। जा दिन तय वह नंद के छोरो या बन धेनु चराए गए है। तो एक सखी अपने दूसरी सखी से कहती है कि ये सखी, जब से वह नंद का लाडला छोरा आकर इस जंगल में वन में अपनी गाय चरा के गया है, मोहिनी ताननी गोधन गाय के बेनु बजाई रिझाई गया, और उसी दिन से वह अपने मोहिनी तान से, मोहिनी राग से गायों को चराते हुए जो गाना गाकर बेनु बजाए गया है, अपनी बंसी बजा के गया है, और से उससे क्या हुआ, उस सब उसके कारण उसने हमें रिझा लिया है, हमारा मन उसके प्रति मुग्ध हो गया है। ताही घड़ी कछु टोनो टोना सौ के रसखान हिये में समाये गयो है। और उसी समय से कुछ टोना सा करके, कुछ जादू सा करके ऐ सखी वो हमारे या वो मेरे हृदय में समा गया है। कोऊ न कोऊ की कानी करे सिगरो ब्रज वीर बिकाई गयो है। और अब कोई भी सखी किसी की मर्यादा का पालन नहीं करती, कोई किसी की बात नहीं मानती। सिगरो संपूर्ण ब्रज उस वीर के हाथों, उस बालक के हाथों जो नंद का छोरा था उसके हाथों क्या हुआ है, बिकाई गया है। ऐसा लगता है कि संपूर्ण ब्रज अब उसके वश में है। तो इन चार पंक्तियों का भावार्थ है कि एक सखी दूसरे से सखी से कहती है कि सखी, जिस दिन से उस नंद के छोरा आकर इस जंगल में अपनी गाय चरा के गया है और उसी दिन से वह जब उसने अपनी मोहिनी तान सुनाई गई है अपनी गायों के साथ और गाना गाते हुए गा रहा था और बंसी बजा रहा था, उसी से बंसी के कारण सभी रिझ गए हैं, सभी उसके प्रति मोहित हो गए हैं और तभी से कुछ जादू सा हो गया है और ऐसा लगता है कि वह हमारे हृदय में समा चुका है। अब यहाँ पे कोई किसी की बात नहीं मानता, ऐसा लगता है पूरा ब्रज उसके पीछे दीवाना हो गया है, पूरा ब्रज उसके पीछे बिक गया है, पागल सा हो गया है। आगे के अंतिम सवैये में हम देखते हैं, सखी दूसरे सखी से कहती है, मोर पंखा सिर ऊपर राखियो, गुंज की माल गरे पहरूंगी। ये सखी, मैं श्री कृष्ण जो अपने मोर के पंख सिर पर रखते हैं, मैं भी उन्हीं की तरह अपने सिर पे मोर के पंख रखूंगी, गुंज की माल गरे पहरूंगी। और जो तुलसी के माला पहनते हैं, उसी तरह मैं भी गुंजों की माला अपने गले में लगा लूँगी। ओढ़ी पीताम्बर लय लकुटी, गोधन ग्वारिन संग फिरूँगी। और ओढ़ी पीताम्बर पीले रंग का वस्त्र ओढ़ कर और लाठी लेकर उन गायों के साथ और ग्वालों के साथ वन वन फिरूंगी। भाव तो वही मेरी रसखानी, मेरे भी भाव तो वही है रसखानी। ये सखी, मेरे सभी भाव उनके जैसे ही है। सो तेरे कहे सब स्वांग, और जो जो करते हैं, जैसा जैसा वह स्वांग करते हैं, माला पहनना, लंगो लौठी लेके चलना, गायों के साथ चराना, सब कुछ सब कुछ करूँगी। जो श्री कृष्ण करते हैं वैसा मैं सब कुछ करने के लिए तैयार हूँ। पे लेकिन मुरली मुरलीधर की अधरान धरी अधरा न धरूंगी। लेकिन वो जो मुरली जो मुरली है वो मुरलीधर अपने हाथ, अपने होठों पे जो मुरली रखते हैं, उस मुरली को मैं अपने होठों पे नहीं रखूँगी, क्योंकि अब वह मुरली मुझे अपनी सौतन सी प्रतीत होती है और उस मुरली को मैं अपने होठों पे धरने वाली नहीं हूँ। तो इस पंक्तियों में कवि ने, रसखान जी ने अच्छे से एकदम बताया है कि कैसे ग्वाले के जो गोपियां हैं कृष्ण के कृष्ण के पीछे कैसी दीवानी है, कैसी पागल है, और श्री कृष्ण का किया हुआ सब कुछ करने को तैयार हैं। लेकिन श्री कृष्ण अपने होठों पे जो ये मुरली रखते हैं, ये सभी गोपियां उन्हें और मुरली को अपनी सौतन समझती हैं और वह अपने होठों पे रखने के लिए तैयार नहीं हैं। तो ये था इस सवैये का भावार्थ। तो दोस्तों, आपको ये भावार्थ और ये कैसा लगा वीडियो, ये कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मोर नॉलेज के लिए सब्सक्राइब कीजिए knowledge is currency. See you in next video, bye bye.